वैसे कोई भी केस कभी भी फाइल किया जा सकता है, लेकिन divorce case एक ऐसा केस है जो अगर आपने सही समय पर फाइल नहीं किया तो फिर उल्टा आपके ऊपर भी पड़ सकता है, ज़्यादा मेंटेनेंस बन सकता है और आपके लिए परेशानी भी क्रिएट कर सकता है कि आपको रिलीफ ही ना मिले। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Advocate Dheeraj Kumar, आपका स्वागत करता हूं आज की वीडियो में। दोस्तों, एक कहावत है, जैसा देश वैसा भेष। मतलब कि हम जिस जगह जिस स्थान पर रहते हैं उस जगह की उस समाज की मेंटेलिटी कैसी है, सोच कैसी है, लॉ कैसा बना हुआ है, लोग कैसे सोचते हैं, कैसे पुलिस सोचती है, कैसे कोर्ट सोचता है, कैसे जजेस सोचते हैं, उसी हिसाब से हमको काम करना चाहिए, कार्रवाई भी उसी हिसाब से होना चाहिए। देखिए, वाइफ कभी भी कोई भी केस फाइल कर सकती है। वाइफ है भाई, वो divorce case ही फाइल कर सकती है, अदर केसेस भी फाइल कर सकती है, क्योंकि लॉ उसी के लिए बना है। जितने भी लॉ है, जहां पर भी रिलीफ की बात आती है, सबसे पहले वाइफ को ही दी जाती है, husband के लिए रिलीफ सिर्फ नाम मात्र की है। ऐसे में अगर husband कोई केस फाइल करे तो उसको सोच समझ कर करना चाहिए, क्योंकि जैसा लॉ और सोसाइटी समाज है वह यही सोचेंगे कि भाई वाइफ ने के अगेंस्ट में अगर husband ने केस फाइल किया तो husband गलत ही होगा, उसको दुखी परेशानी कर रहा होगा। तो ऐसे में जहां divorce की बात आती है, जो कि husband का एक हिसाब देखा जाए सबसे मेन टारगेट होता है, क्योंकि अगर वो वाइफ से दुखी है तो उससे divorce ही डिमांड करेगा। वाइफ की जरूरत नहीं होती है, जरूरत husband की होती है। तो ऐसे में जो फाइल करता है तो उसके अगेंस्ट में चीजें ज्यादा आ जाती हैं। देखिए, अगर आप डायरेक्ट divorce का केस फाइल करते हैं तो मेंटेलिटी के हिसाब से आपके ऊपर मेंटेनेंस ज्यादा लगेगा, मेंटेनेंस ज्यादा क्लेम किया जाएगा। इसलिए जब भी divorce का केस फाइल करें तो कोशिश करें कि पहले वाइफ केस फाइल करे और उसमें उसका मेंटेनेंस बन जाए, उसके बाद केस फाइल करना चाहिए। वाइफ अगर केस फाइल नहीं कर रही है तो आप उसको लीगल नोटिस भेज सकते हैं कि भी ऐसे ऐसे तुम मेरे साथ रहने के लिए आ जाओ, अगर नहीं आती तो मैं तुम्हारे खिलाफ केस फाइल कर दूंगा। एक नोटिस में नहीं मानती है तो उसका रिमाइंडर भेज सकते हैं। ऐसे में फिर वो केस के लिए जाएगी जाएगी। लेकिन केस में ये नहीं है कि वो स्टेट केस फाइल करे, नहीं, वो केस फाइल करे मेंटेनेंस का। सबसे पहले मेंटेनेंस डिसाइड होना चाहिए। अगर मेंटेनेंस का केस चल रहा है, ऐसे में अगर आप कोर्ट में जाते हैं, कहते हैं देखो जी वाइफ ने केस फाइल किया हुआ, मैं तो कुछ कर ही नहीं रहा हूं, तो ऐसे में मेंटेनेंस या तो बंधेगा या नहीं बंधेगा तो बहुत कम बंधेगा। लेकिन अगर आपने divorce case फाइल किया है तो मेंटेनेंस सबसे पहले बंधेगा। 125 का केस है जैसे मेंटेनेंस का या डोमेस्टिक वायलेंस है, इनमें फिर भी लेट बन जाए, लेकिन आपने अगर केस फाइल किया divorce का तो उसमें सबसे पहले मेंटेनेंस बंधेगा और ज्यादा बंधेगा, इसलिए अवॉइड कीजिए। और साथ में एक चीज और भी है, अगर सिर्फ वाइफ ने केस फाइल किया है तो नॉर्मल मेंटेनेंस के ऊपर बात होगी, लेकिन अगर आपने divorce case फाइल किया हुआ और वाइफ भी कमाती है तो मुद्दा उठेगा इक्वलिटी का। अगर आप ज्यादा कमाते हैं, वाइफ कम कमाती है, तो दोनों का स्टेटस इक्वल होना चाहिए। तो इक्वलिटी के चक्कर में कुछ ना कुछ अमाउंट आपकी जेब से काटकर उसको दे दिया जाएगा। तो ऐसे में कोशिश करें कि पहले वाइफ ही केस फाइल करें। अगर वाइफ फिर भी केस फाइल नहीं कर रही, आपने लीगल नोटिस भेजे फिर भी बात नहीं बन रही है, तो ऐसे में आप सेक्शन 9 का केस फाइल करें हिंदू मैरिज एक्ट में कि मैं वाइफ को लाना चाहता हूं। जैसे ही वाइफ को नोटिस आएगा वो कोर्ट में आएगी और भी केस आपके खिलाफ फाइल कर देगी। तो ऐसे में फिर या तो आप उस सेक्शन 9 के केस को divorce case में section 13 में उसको कन्वर्ट करवा लीजिए, अगर ऐसा नहीं करवाना चाहते हैं, कुछ फैक्ट और ऐड करने हैं तो उसको विड्रॉ कर लीजिए और जब मेंटेनेंस का केस पत्नी का डिसाइड हो जाए उसके बाद फिर divorce case फाइल कर दीजिए। उसमें आप ये भी दे सकते हैं, मैंने सेक्शन नाइन का केस फाइल किया था वाइफ के खिलाफ उसको लाने के लिए, जब उसने मना किया, आकर साफ कह दिया तो मैंने उसको विड्रॉ कर लिया, इसके बाद मैं डिवोर्स का केस फाइल कर रहा हूँ। और एक चीज़ का फायदा आपको और भी मिलता है, वो ये है कि आप भाई जो भी केस फाइल कर रहे हैं अब वाइफ के केसों के बाद फाइल करते हैं, तो ऐसे में आपको बेनिफिट ये मिलता है कि वाइफ ने क्रुएल्टी की है। अगर कोई किसी के खिलाफ कंप्लेंट करता है, केस करता है, तो वो भी एक क्रुएल्टी का पार्ट आता है। तो ऐसे में भाई वाइफ ने मेरे खिलाफ इतने सारे केस फाइल कर दिए, मैंने तो घर लाने का ही केस फाइल किया था, तो वाइफ ने क्रुएल्टी की तो वो क्रुएल्टी का बेस ही बन जाता है। क्रुएल्टी ये नहीं होती है कि husband वाइफ के बीच में लड़ाई झगड़ा हुआ, कुछ कहा सुना या उसके परिवार ने कुछ कहा। केस फाइल करना, कंप्लेंट करना भी क्रुएल्टी का पार्ट आता है। तो ये क्रुएल्टी का पार्ट भी आपके फेवर में चला जाएगा। तो इस तरह से आप यहाँ भी इस बात का बेनिफिट उठा सकते हैं। पत्नी को जरूरत नहीं है, लेकिन एक पति को डिवोर्स का केस फाइल करने से पहले जरूर सोचना चाहिए। लेकिन अगर आपके पास एविडेंस है, सपोज कीजिए वाइफ अडल्ट्री में, करेक्टर खराब है, उसके खिलाफ आपके पास सबूत है, ऑडियो है, वीडियो है, फोटो है, ऐसे में आप उसके बॉयफ्रेंड को पार्टी बनाकर डायरेक्ट डिवोर्स का केस फाइल कर सकते हैं। तब आप डायरेक्ट कीजिए, वरना आप इस तरह से डिले करके कीजिए। इसमें एक चीज और भी आती है, देखिए जैसे वाइफ ने अपने केस फाइल कर दिए, उसका मेंटेनेंस का मैटर था, जो भी कुछ डिसाइड हुआ, इसके बाद जब आप केस फाइल करते हैं तो कुछ ना कुछ समय बीत जाता है। ऐसे में आप ये मत सोचिए कि मैं डिवोर्स का केस लेट फाइल कर रहा हूं तो मुझे डिवोर्स लेट मिलेगा, टाइम ज्यादा निकल, नहीं, ऑलरेडी वाइफ ने तो केस पहले फाइल कर ही दिए, साल डेढ़ साल उनके केस को चलते हो गया है, मेंटेनेंस डिसाइड हो चुका है। इसके बाद आप डिवोर्स का केस फाइल करते हैं, फिर सभी केसों को टाइम बाउंड के लिए high court ले जाइए। मतलब जो केस पुराने हैं वे तो टाइम बाउंड हो गए होंगे, आपका जो नया केस जो आपने फाइल किया डिवोर्स का वो भी टाइम बाउंड हो जाएगा। लेकिन टाइम बाउंड के लिए कब जाना है, जब वाइफ को नोटिस मिल जाए, वो कोर्ट में आ जाए, इसके बाद उस केस को लेके जाना। ऐसे नहीं आपने फाइल कर दिया और ऊपर चले गए, नहीं, उसमें नोटिस होना जरूरी है। जब नोटिस सामने वाली पार्टी को मिल जाए, वो अपीयर हो जाए, इसके बाद फिर आप सारे केसों को ले जाइए। मतलब वो कहते हैं कि बहती गंगा में हाथ धो लेना, सारे केस जो पुराने हैं वे तो जाएंगे जाएंगे, आपका नया डिवोर्स का केस वो भी चला जाएगा, टाइम बाउंड हो जाएगा, जल्दी आपको रिलीफ मिलेगी। आपने केस फाइल किया, आपको रिलीफ जल्दी मिलेगी, आपका केस जल्दी निपटेगा। तो नॉर्मली जिसने केस फाइल किया उसके फेवर में जाता है। मैटर अगर डिले होना होता है तो वो अक्यूज वाला, जैसे स्टेट केस होते हैं उन पर ध्यान देना चाहिए, या मेंटेनेंस नहीं मिल रहा तो उन पर ध्यान देना चाहिए। लेकिन अगर आपने कोई केस फाइल किया डिवोर्स का है तो वो जल्दी निपटना चाहिए। इस तरह से आपको रिलीफ भी मिलेगी और आपको डिवोर्स भी मिलेगा। तो ये तरीका है डिवोर्स के केस को सही तरीके से फाइल करने का। वैसे इसके अलावा और भी कई केसेस होते हैं जो कि husband फाइल कर सकता है, जैसे कि वाइफ ने कोई, उसकी फैमिली आई या कोई लड़ाई झगड़ा हुआ, ऐसा कोई क्रिमिनल केस बना तो उसको आप फाइल कर दीजिए, उसके लिए मत सोचिएगा।
कोई और किसी प्रकार का केस बनता है, जैसे सास ने डोमेस्टिक वायलेंस का केस फाइल किया बहू के ऊपर, तो वो भी चल जाएगा। लेकिन डिवोर्स का एक केस ऐसा है जिसको देखते ही सामने वाले की मेंटलिटी चेंज हो जाती है कि भाई ये डिवोर्स ले रहा है, मतलब इस बेचारी अबला नारी को छोड़ रहा है। तो उस मेंटलिटी के लिए, उस चीज़ के लिए ज़रूरी है कि इस डिवोर्स के केस को मेंटेनेंस के बाद ही फाइल किया जाए, क्योंकि अगर कोई भी केस ऐसा फाइल किया जाता है डायरेक्ट तो मेंटेलिटी थोड़ी चेंज हो जाती है, और बाद में अगर आप फाइल करते हैं, पहले वाइफ का मेंटेनेंस केस हो, थोड़ा सा लिबरल कोर्ट आपके लिए हो जाती है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आप मुझसे कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं तो नीचे दिए मेरे नंबर 9278134222 पर WhatsApp करके कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मीटिंग करना चाहते हैं तो supreme court या Dwarka कोर्ट में आकर मुझसे मीटिंग कर सकते हैं। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।